अभी आ, कई सारे स्टॉक्स हैं जो कि Midcap में आज एक्शन दिखा रहे हैं। कई सारे स्टॉक्स हैं जहां पर कमजोरी है। क्या है Midcap का एक्शन, आइए वामाक्षी से समझते हैं। गुड आफ्टरनून वामाक्षी, बताएं Midcap में इस वक्त ट्रेंड क्या है?
जी बिल्कुल मानसी, जैसे कि आपने पहले भी कहा Midcap में Nifty के मुकाबले अधिकतर तेजी नजर आ रही है। तो शुरुआत करते हैं हम कुछ टॉप गेनर्स के साथ। GMR इंफ्रा कंपनी का ये सबसे बड़ा सिंगल डे गेन है सितंबर 1 2022 से लेकर के अब तक का। वॉल्यूम्स भी करीब तीन गुना है दस दिन के एवरेज के मुकाबले। इसके अलावा फिनिक्स मिल्स में शानदार रिकवरी देखने मिली है डेज लो से। इनफैक्ट आज जो कंपनी में हमें गेन देखने मिला है करीब सात प्रतिशत का, वो भी करीब मई बीस दो हज़ार बाईस से लेकर के अब तक का सबसे बड़ा सिंगल डे गेन है। कंटेनर कॉपी फोकस में है, लगातार दो दिन की तेजी के साथ ये स्टॉक कारोबार कर रहा है और IGL लगातार पाँच दिन हरे निशान में नजर आया है। इनफैक्ट आज मैक्वायरी की एक रिपोर्ट भी आई थी जो हमने सुबह हाईलाइट की थी, उन्होंने अपग्रेड कर दी अपनी राय, आउट परफॉर्म की राय दी है और लक्ष्य भी बढ़ाया है चार सौ पचास का। तो इसी के इस ये न्यूज़ फ्लो के बल पर ये सारे स्टॉक्स फोकस में हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं कुछ टॉप लूजर्स की, तो शॉफलर इंडिया लगातार दो दिन लाल निशान में नजर आ रहा है। टाटा एलेक्सी पर भी फोकस करिएगा, ये IT pack का जो स्टॉक है उसमें भी हमने लगातार दो दिन की गिरावट देखी है। कल वन पॉइंट सेवन परसेंट तक फिसला था और आज भी स्टॉक में गिरावट देखने मिल रही है। एम्फेसिस पर फोकस करते हैं, यहाँ पर लगातार चार दिन की गिरावट देखने मिल रही है और TVS Motors भी दो दिन की तेजी के बाद आज लाल निशान में नजर आ रहा है। खैर ये तो हो गए टॉप गेनर्स और टॉप लूजर्स। अब बात करते हैं हम कुछ मेटल स्टॉक्स की। तो मेटल पैक पूरा फोकस में है। Copper, zinc prices, aluminium prices सारे बढ़ रहे हैं। डिमांड साइड मजबूत होती हुई दिख रही है, मगर सप्लाई कंस्ट्रेंट्स बर, बरकरार है, जिसके चलते मेटल पैक्स में हम देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है। अगर आप अपनी स्क्रीन पर देखेंगे तो Jindal steel, SAIL, NALCO, Jindal stainless जैसे सारे स्टॉक्स आज हरे निशान में नजर आ रहे हैं। करीब एक से चार प्रतिशत की तेज़ी नज़र आ रही है इन सारे शेयरों में। इसके अलावा पेपर स्टॉक्स भी आज काफ़ी गेन करते हुए नजर आ रहे हैं, हरे निशान में नजर आ रहे हैं। और सेंचुरी टेक्सटाइल्स ने अपने दूसरे तिमाही के नतीजे रिपोर्ट किए थे और उनकी जो पेपर सेगमेंट है खासकर वहां पर अच्छी ग्रोथ देखने मिली थी। thirty seven percent year on year की पेपर सेगमेंट में स्ट्रॉन्ग रियलाइजेशंस भी थे प्राइस हाइक के चलते और मजबूत डिमांड थी। तो ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए पेपर स्टॉक्स आज काफ़ी फोकस में नजर आ रहे हैं। Shesha, Sai paper, Orient paper, JK paper, Emami paper जैसे सारे स्टॉक्स आज करीब दो से छः प्रतिशत तक चढ़े हैं। इसके अलावा बैंकिंग स्टॉक्स पर भी फोकस करेगा। RBL bank, DCB bank, Karnataka bank, Union bank जैसे सारे स्टॉक्स भी आज फोकस में हैं। यहाँ पर भी हम अच्छी तेजी देख रहे हैं करीब दो से ग्यारह प्रतिशत की।
बिल्कुल वामाक्षी, शुक्रिया ये सारे के सारे स्टॉक्स का एक्शन हमें बताने के लिए। तो ढेर सारे स्टॉक्स हैं, इनफैक्ट पेपर स्टॉक्स की जो तेजी है, ये तेजी कितनी टिकाऊ है, इस पर हमें नजर रखनी होगी। लेकिन कैप में खबरें कौन सी हैं वो भी समझ लेते हैं। वामाक्षी बताएं कौन सी खबरें आज रेडार पर?
जी बिल्कुल मानसी, तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक फोकस में रहेगा। कंपनी ने अब हाल ही में अपने दूसरे तिमाही के नतीजे रिपोर्ट किए और अगर हम नतीजों के नंबर्स देखें तो काफ़ी मजबूत आए हैं।
एनआईआई अगर देखें 439 करोड़ से बढ़कर अब हो गई है 509 करोड़, यहाँ पर अच्छी ग्रोथ नजर आ रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी 321 करोड़ से बढ़कर अब हो गया है 389 करोड़। पैट में भी हमने अच्छी ग्रोथ देखी है, 191 करोड़ से बढ़कर हो गया है 262 करोड़। सो ओवरऑल अच्छे नतीजे आए थे। जीएनपीए में भी हालांकि ऑन एन एवरेज सेम रहा है। असेट क्वालिटी में जीएनपीए फ्रंट पर ज़्यादा सुधार नहीं नजर आया, मगर एनएनपीए पर अगर देखें तो यहाँ पर गिरावट देखने मिली है, 0.93% से गिरकर हो गया है 0.86%। तो ये एक पॉजिटिव है कंपनी के लिए और इसी के चलते हम देख रहे हैं कि स्टॉक में अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है और स्टॉक भी आज काफ़ी गेन करता हुआ नजर आ रहा है। आरईसी पर भी फोकस करते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि कंपनी की जो एनआईआई यानी कि नेट इंटरेस्ट इनकम में हमने गिरावट देखी है सात प्रतिशत ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 4110 करोड़ के आसपास थी और उससे गिरकर हो गई है 3806 करोड़। कंसोलिडेटेड मुनाफा अगर हम देखें यहाँ पर हालांकि हमने एक अपटिक देखा है 2692 करोड़ से बढ़कर हो गया है 2732 करोड़। इम्पेयरमेंट भी यहाँ पर गिरावट देखने मिली है 508 करोड़ से गिरकर 219 करोड़, तो ये भी पॉजिटिव है। तो ओवरऑल देखिए अच्छे नतीजे और इसी के चलते स्टॉक फोकस में है। और आखिर में हम फोकस करेंगे एलेम्बिक फार्मा पर। कंपनी की तरफ से कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट आ रही है उनके अब्रीविएटेड न्यू ड्रग एप्लीकेशन यानी कि एंडा जो पैक्लिटैक्सेल इंजेक्शन है उसके लिए यूएसएफडीए से उनको मंजूरी मिल गई है और ये उनकी जो एफ टू फैसिलिटी है वहाँ से पहली ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट की अप्रूवल है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कंपनी के लिए। और ये जो इंजेक्शन है उसका टोटल मार्केट साइज अगर देखें तो वो यूएस 26 मिलियन का है पिछले 12 महीने के लिए। तो इसी के चलते हम देख रहे हैं कि स्टॉक फोकस में है, हल्की सी तेज़ी नज़र आ रही है एलेम्बिक फार्मा में।
हम्म बिल्कुल वामाक्षी, शुक्रिया ये सारी खबरें और साथ ही Midcap के एक्शन हमें बताने के लिए। आ, स्वाति, आपसे आ, सबसे पहले तो बैंकिंग शेयरों पर ही आपकी राय हमें जानना चाहूंगी, क्योंकि बड़े दिग्गज बैंक्स की अगर बात करें, बिग प्लेयर्स में तो on good set of numbers positive outlook हमने देखा ही, लेकिन आप छोटी मझौली बैंक्स की भी अगर देखें, यहाँ पर बात करें, अच्छी मजबूती के बीच कामकाज है। RBL bank, DCB bank, Karnataka bank, Union Bank of India में एक्शन नजर आ रहा है। क्रेडिट ग्रोथ सिनेरियोज पॉजिटिव हो रहे हैं, नेट इंटरेस्ट इनकम के सिनेरियोज पॉजिटिव और लगातार एनपीएस का घटना बैंक्स के लिए काफी पॉजिटिव साबित हो रहा है। बैंकिंग में Midcap प्लेस पर आपकी राय क्या होगी?
यस, डेफिनेटली बैंकिंग काफी स्ट्रांगली प्ले कर रहा है। जिस हिसाब से लास्ट दो दिन से भी हम बैंक Nifty में देख रहे हैं बिकवाली आ रही है या प्रॉफिट बुकिंग देख रहे हैं, बट ऐसे कुछ बैंक है जो काफी स्ट्रांगली मोमेंटम रैली देखने मिल रही है, जैसे कि एक्सिस बैंक है, कैनरा बैंक है, फेडरल बैंक है and another bank is Bank of Baroda. ये मेरे काफी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स है फिलहाल टेक्निकली सेटअप्स के हिसाब से, तो मोमेंटम रैली काफी स्ट्रॉन्ग देखने मिल सकते हैं। कैनरा बैंक की अगर बात करूँ तो मंथली चार्ट पे इन्वर्जन हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट है। अगर मंथली चार्ट पे ब्रेकआउट होता है तो आप समझ सकते हो कितना स्ट्रेंथ है ये पर्टिकुलर स्टॉक्स में। I believe इसमें हमें एक पचास से सौ पॉइंट का रैली देखने मिल सकता है। तो मुझे लगता है ऑलरेडी ये तीन चार दिनों से काफी अच्छा मोमेंटम रैली दे चुका है ये कैनरा बैंक, बट अगर कोई भी डीप आता है 260 के आसपास तो definitely it's a strong counter जो आप अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो। Canara bank for immediate target of 350 to 400 के लेवल्स के लिए। सेकंड बैंक और मुझे एक्सिस बैंक भी काफी स्ट्रॉन्ग लगता है अगर हम लार्जर प्लेयर्स में देखें, क्योंकि इसमें अगर मैं मंथली चार्ट देखूँ तो इसने भी ब्रेकआउट दिया है, मिरर मिरर इमेज का ब्रेकआउट था, देन कंसोलिडेशन फेज होके मंथली चार्ट पे ब्रेकआउट हुआ है। ऑलमोस्ट सेवन टू एट मंथ्स का कंसोलिडेशन ब्रेकआउट है, तो मुझे लगता है ये स्टॉक इतना स्ट्रांगली ब्रेकआउट दिया है विद गुड वॉल्यूम जो कि चार डिजिट में भी लेके जा सकता है। तो इस थाउजेंड थाउजेंड थर्टी के टारगेट्स में देख रहे हो। अगर कोई भी थोड़ा से डीप आते हैं ये बैंकिंग स्टॉक्स में तो definitely it's a buy on every dips, ये मेरी सलाह रहेगी।
क्या गिरावट पे खरीदारी की राय इस वक्त small banking mid cap banking plays में भी एक्सपर्ट को नजर आ रही है।